अनुज, मैं आपको रोक रहा हूं, एक और बड़ी खबर आ रही है, उसका रुख करते हैं। Ajay Mishra के घर पुलिस ने दूसरा नोटिस चिपका दिया है। पहला समन भेजा गया था, उसके बाद दूसरा समन भेजा गया है और यह कहा गया है कि उनको पेश होना है पूछताछ के लिए। अगर दूसरे समन के बाद वो नहीं पेश होते हैं तो तीसरा समन उनको जाएगा और उसके बाद उनके खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी हो सकता है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Ajay Mishra के घर के बाहर पुलिस ने दूसरा नोटिस, दूसरा समन चिपकाया है। Ajay Mishra के बेटे ashish mishra को पूछताछ के लिए यूपी पुलिस ने क्राइम ब्रांच ने बुलाया था, लेकिन वो पेश नहीं हुए। उनके पिता Ajay Mishra ने कहा कि तबीयत खराब होने की वजह से वो पेश नहीं हो पाए हैं। संभवतः बहुत जल्द वो सबूतों के साथ, बहुत जल्द यानी कल सुबह 11 बजे वो सबूतों के साथ क्राइम ब्रांच के सामने पूछताछ के लिए पेश होने वाले हैं और अगर नहीं पहुंचे तो उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Ajay Mishra के घर पुलिस ने दूसरा नोटिस चिपका दिया है। पहला नोटिस उन्हें भेजा गया था जिसमें वो अदालत के सामने, पुलिस के सामने पेश नहीं हुए, क्राइम ब्रांच के सामने पेश नहीं हुए। उसके बाद दूसरा नोटिस चिपकाया गया। गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra के बेटे ashish mishra जिन पर लखीमपुर हिंसा को लेकर कई तरह के आरोप लगे हैं और इसी को लेकर पुलिस पिक्चर क्लियर करना चाहती थी, बातचीत करना चाहती थी, पूछताछ करना चाहती थी, लेकिन दूसरा नोटिस आज चिपकाया गया है। पहला समन कल उन्हें दिया गया था, लेकिन वो पुलिस के सामने पूछताछ के लिए पेश नहीं हुए। इस बड़ी खबर पर बातचीत के लिए मेरे सहयोगी आदर्श मेरे साथ जुड़ रहे हैं। आदर्श, दो नोटिस भेजी जा चुकी है, तीसरे के बाद वारंट जारी होगा।
देखिए, इसमें साफ तौर पर यह लिखा गया है कि आपको आज सुबह 10 बजे तक का समय दिया गया था lakhimpur kheri के पुलिस लाइन में पहुंचकर अपना पक्ष रखने के लिए, लेकिन आज आप उस तय समय पर नहीं पहुंचे हैं। पुलिस ने आपका इंतजार किया है और कल एक बार फिर से आपको समय दिया जाता है कि आप सुबह 11 बजे तक lakhimpur kheri के क्राइम ब्रांच जो ऑफिस है वहां पर पहुंचकर अपना पक्ष रखें और यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके खिलाफ उसके आगे जो विधिक कार्रवाई होगी वो की जाएगी। माना जा रहा है कि अगर कल भी जो नहीं पहुंचते हैं तो उसके बाद ashish mishra अगर नहीं पहुंचते हैं तो उसके बाद फिर इनके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। इसमें पुलिस जो है वो कोर्ट के पास भी जा सकती है ये समझने के लिए कि आखिर क्या कानूनी कार्रवाई, विधिक कार्रवाई की जाए और साथ ही साथ कोर्ट की जानकारी में भी ये बात रखेगी कि हमने 2 बार नोटिस सर्व किया है, उसके बाद भी नहीं आए हैं। अब कल तक का इंतजार है क्योंकि आज माना जा रहा है कि आज ashish mishra यहाँ पर नहीं पहुंचेंगे और इसीलिए पुलिस ने दूसरा नोटिस सर्व किया है। और ये भी बता दूं आपको कि आज ही Ajay Mishra टेनी दिल्ली से लखनऊ पहुंच रहे हैं और ये बताया जा रहा है कि वहां पर बीजेपी पार्टी कार्यालय जाएंगे, वहां पर अपने तमाम बड़े नेतृत्व से मुलाकात करेंगे और उसके बाद देर रात यहां पर lakhimpur kheri वापस आएंगे। और कल दिन भर उनके कई बड़े प्रोग्राम यहां पर लगे हुए हैं lakhimpur kheri में। तो ऐसे में माना जा रहा है कि बेटे की जो पेशी होने वाली है पुलिस के सामने पहुंचते हैं तो कल वारंट जारी हो सकता है। साथ ही साथ भगोड़ा भी घोषित कर सकती है यूपी पुलिस और भगोड़ा घोषित करने के बाद फिर नियत जो कार्रवाई होनी चाहिए वो कर सकती है। हालांकि ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी क्योंकि एक दिन का और समय पुलिस ने दिया है और ऐसे में कल तक का इंतजार करना बेहतर रहेगा कि कल भी अगर नहीं पहुंचते हैं तो उसके बाद जो विधिक कार्रवाई होगी वो यूपी पुलिस करेगी।
चलिए आदर्श, बहुत बहुत शुक्रिया इस अपडेट के लिए आपका। आपके पास दोबारा लौटेंगे और।